वेल्कम बैक टू एसस कोचिंग तो फ्रेंड्स इस वीडियो में जो हम आप से बात करने वाले हैं वो करेंगे गुजराथ PCS में जो वेकैंसी आई है काफी एच्छी वेकैंसी आई है और इसमें तीन कटागरी में वेकैंसी आई हैं हाँ पर एसिस्टेंट प्रोफेसर की एसिस्टेंट इंजीनियर की एसिस्टेंट रिसर्च ओफिसर की और इस्टेट टेक्स इंस्पेक्टर की हाँ पर वेकैंसी हमें देखने को मिलेगी तो फ्रेंड्स टोटल वेकैंसी है तो इस वेकन्सी के बारे में पूरी बात करने से पहले हम आपसे यह जाएंगे अगर अभी तक आपने अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि तो को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजिए इससे होगा क्या कि जो भी इन फ्यूचर हम कोई भी वीडियो डालते हैं किसी भी जॉप नोटिफिकेशन से रिगार्डिंग या फिर कोई न्यूज अपडेट हो जॉप से रिगार्डिंग तो उसकी वीडियो आप तक इमेजेटली मिल जाएगी तो अभी हमने रिसेंटली एक दिल्ली फुल पुल्डर होगा आप उसे क्लिक करेंगे तो आपको उहां पर हमारी सारी नोटिफिकेशन की अपडेट्स की वीडियो मिल जाएगी तो चलिए आपका जादा समय ना लेते हों यहां पर हम बात करते हैं जो बात करेंगे वो करेंगे गुजरात पब्लिक सर्विस कमिशन की जो आप देखेंगे यहाँ पर 765 वेकंसी आ गई हैं तो इसकी जो लाज्ट डेट की पहले बात कर लेते हैं आप देखेंगे यहाँ पर एप्लाइंग बिफोर 30 अक्टूबर 2018 यानि 30 अक्टूबर 2018 से पहले यह आपको फॉर्म फिल कर लेना है और अगर eligibility criteria की बात करते हैं तो eligibility हम इसमें अभी देखते हैं क्या-क्या रहने वाली है तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले करेंगे हम यहाँ पर करेंगे PCS में यह जो असिस्टेंट इंजीनियर की वेकेंसी आई है सिविल वाले बच्चों के लिए है और यहाँ पर टोटल जो वेकेंसी है यह है 285 और पेस्केल की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं खुद यहाँ पर 44,900 से लेके एक लाग 42,400 रुपे तक यहाँ पर वेकेंसी रहने वाली है यह वेकेंसी प्रोपर बीटक वालों के लिए है डिप्लोमा होल्डर्स में नहीं है तो आप देखेंगे यहाँ पर इन्होंने जो दिये वो 30-35 और यह गुजरात PCS की है तो इसकी जोब लोगेशन भी गुजर असिस्टेंट प्रोफेसर की एंगेंसी है इसका पेश्कील की बात करें तो 15,600 रुपे से लेके 29,100 रुपे तक हैं पर वेकेंसी इसमें पेश्केल रहने वाला है और जो इसकी क्वालिफिकेशन मांगी है फ्रेंट से वह पोस्ट्रेज्वेट मांगी है और लिमीट के बा यहां पर अगर आपकी जो मेन बात कर ली जाएं तो आसिस्टन् डिसर्च ऑ no dancer की काफी अच्छी कर विकेंसिया थे पर इसमें पहुच्छ काफी में है पांच विकेंसिया यहां पर आप पेस्टेल यहां पर यहां पर यहां परだई tay star से अच्छी वेकंसी स्टेट टैक्स इंस्पेक्टर की टैक्स इंस्पेक्टर तो हरको यह बनना ही चाहता है तो यहां पर जो वेकंसी है वह पूंब दिये 20 से 35 और यह जोब लोकेशन यहां भी गुजराती रहने वाली है तो इसकी चलो इसी फुल डिटेल से चेक करके बात करते हैं इसमीं क्या-क्या आगे रहने वाला है तो यहां पर इसे अपने ओपन क्या है आप देखेंगे यहां पर टैक्स- इस्टेट टैक्स इंसपेक्टर 200 इक सी और यहाँ पर जे देख लेते हैं फीज की बात करें तो जन्रल कि यहां पर 100 रुपीज दी हुई है और SCST कि यहां पर कोई आपका चार्ज नहीं लगने वाला है तो स्टार्ट इसी काफी स्टार्ट अगर स्टार्टिंग डेट की बात करें तो वह 15 अक्टूबर 2018 और अगले साल यानी 2019 में 10 फरवरी में होगा इंपोर्टेंट लिंक्स भी आप देख सकते हैं इसके जो जो अभी ओपन हो चुके हैं जैसे अपलाई ऑनलाइन के लिए अपलाई करने के लिए यहां पर लिंक दे दिया गया है और ऐसे ही अगर और हम और वेकेंसी की बात कर लें जो अभी हम और जो यहां पर देख रहे थे अगर उसमें जो मोटे-मोटे वेकेंसी उसकी खुलके बताएं जैसे यहां पर यह अगर पूरी एलिजिबिल्टी चेक करते हैं जिससे आपको ज्यादा अच्छे से यहां पर समझ में आएगा तो आप देखेंगे वेकेंसी सेलरी और यहां पर टेक्निकल से आपकी डिग्री होनी चाहिए और वो सिविल से होनी चाहिए बीस से पैंतिस यहां पर एज दी हुई है जो भी मैंने बताई थी जन्रल ओवी सी सो रुपे से स्टी नेल और पंदर अक्टूबर से यह स्टार्ट होगा एक बज़े तक और तीस अक्टूबर दुफैर के एक बज़े तक इसे एपलाई कर सकते हैं यहां पर अगर आप एपलाई ओनलाइन और डिटेल एड़ेज ल लीजे थैंक यू फो वाचिंगू